bihar में तेजस्वी जी को कोई जगह नहीं मिलने वाला है।
हम्म हम्म।
आप जान लीजिए कि कोई सीट वो लोग नहीं जीतेंगे। जहाँ जहाँ पे राहुल गांधी जी गए वहाँ वहाँ सरकार गिर गई।
जी।
क्या कमी थी, क्या कारण था, ये तो उन लोगों को खुद अपने आप में देखना चाहिए। और अब तो चुनाव का बिगुल बज चुका है, अब तो कोई ऐसी बात है नहीं।
जी।
और चुनाव जो होगा उसमें हम लोग बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। पिछले बार तो हम लोग एक सीट चूक गए थे, इस बार जो चुनाव होगा हम लोग 40 में चालीसों सीट जीतने का काम करेंगे।
जी जी। lalu yadav कहे हैं कि मोदी का परिवार नहीं है।
मोदी जी का परिवार ऐसा थोड़ी होता है।
हम्म।
राजनीति में तू तड़ाक की बा, बात को अगर कोई करता है तो ये ठीक नहीं है। और हम लोग एक ही बात बता रहे हैं कि हम लोग सारे सीटों को जीतने का काम, चालीस में चालीस।
चालीस की चालीस। अच्छा, भाजपा कहती है जो चार सौ पार।
भाजपा चार सौ पार कह रही है तो गलत क्या कर रही है?
<laughs>
इस बार तो देश में जब होगा तो चार सौ सीट तो हम लोग जीतेंगे ही।
जी सर। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए mantri jayant raj हैं। पहले जल संसाधन मंत्री थे, अब भवन निर्माण मंत्री बना दिया गया है। सर, सबसे पहले बहुत बहुत बधाई हो।
चलिए, धन्यवाद है।
सर, नया मंत्रिमंडल आपको मिला है, अब क्या होगा?
देखिए, अभी तो मंत्रिमंडल का गठन हुआ है। पहले भी हम लोग माननीय मुख्यमंत्री श्री nitish kumar जी के इसमें काम कर रहे थे और पुनः काम करने का मौका मिला है।
जी। जी।
और जानते ही हैं कि हम लोगों के जो माननीय मुख्यमंत्री श्री nitish kumar जी हैं तो वो हमेशा विकास की बात करते हैं और bihar का विकास कैसे हो, कैसे और तेज़ी से मजबूती से विकास हो, इसी पे हम लोगों का ध्यान है, इसी पे हम लोग काम करेंगे।
जी। जी। लोकसभा चुनाव का बिगुल फूका गया सर, और उधर लगातार tejashwi yadav दावा ठोक रहे हैं कि इस बार कुछ नया होगा, बदलाव होगा।
देखिए, tejashwi yadav को क्या बदलाव करेंगे? यहाँ पे तो मान लीजिए कि केंद्र में जो सरकार चल रही है और जो bihar में सरकार चल रही है, दोनों सरकार जो चल रही है एक ही सरकार है।
जी।
वहाँ पर भी एनडीए की सरकार है, माननीय जो है मोदी जी वहाँ पे प्रधानमंत्री है और यहाँ पर nitish kumar जी मुख्यमंत्री हैं।
जी।
तो ये सरकार जो चल रही है एक स्वाभाविक गठबंधन है।
जी।
और इस बार जो चुनाव होगा, पिछले बार तो हम लोग एक सीट चूक गए थे, इस बार जो चुनाव होगा हम लोग 40 में चालीसों सीट जीतने का काम करेंगे।
हम्म। जी जी।
bihar में तेजस्वी जी को कोई जगह नहीं मिलने वाला है।
हम्म हम्म।
आप जान लीजिए कि कोई सीट वो लोग नहीं जीतेंगे।
लेकिन उधर राहुल गांधी भी इंटैक्ट हैं, पूरा भारत जोड़ो न्याय यात्रा कर रहे हैं और अपर समर्थन मिल रहा है। bihar में tejashwi yadav यात्रा किए थे, जनविश्वास यात्रा, लोगों का जो भीड़ साथ दिख रहा है।
देखिए, जब कोई पार्टी निकलती है, प्रचार प्रसार के लिए निकलती है, उनके समर्थक हैं, अपना जाते हैं, इसमें तो मतलब अपना घूमना फिरना है, दोनों टूर पे निकले हुए हैं, अपना टूर करना है।
जी। हाँ।
जहाँ जहाँ पे राहुल गांधी जी गए वहाँ वहाँ सरकार गिर गई।
जी।
क्या कमी थी, क्या कारण था, ये तो उन लोगों को खुद अपने आप में देखना चाहिए। और अब तो चुनाव का बिगुल बज चुका है, अब तो कोई ऐसी बात है नहीं, अब चुनाव का बिगुल बज चुका है और चुनाव जो होगा उसमें हम लोग बड़ी मजबूती से चुनाव लड़ने जा रहे हैं और हर एक सीट हम लोग जीतने का काम करेंगे।
जी। हम्म। हाँ।
आप देख लीजिएगा, bihar में कोई सीट हम लोग हारने हा, हारने नहीं जा रहे हैं।
हम्म।
आपका 40 में से 40 सीट जीतने का काम करेंगे। ऐसे भी पहले भी आप देखे होंगे, जब जब एनडीए मिलके चुनाव लड़ा है, भाजपा और जनता दल यू चुनाव मिलके लड़ा है, तो bihar में सर्वाधिक सीट जीतने का काम किया है। एक आध चुनाव को अगर छोड़ दीजिएगा तो हर एक चुनाव में जनता दल यू और भाजपा पूर्ण रूप से, और अब तो और भी गठबंधन में कई साथी हैं, तो सब लोग जब साथ में हैं तो कहाँ से को, कोई दिक्कत है।
हम्म।
आप देखिएगा बहुत मजबूती से हम लोग चुनाव जीतने।
चिराग का कितना फायदा होगा आप लोगों को?
देखिए, जब कोई गठबंधन में रहता है तो उसका ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलता है, तभी तो गठबंधन होता है। और उनकी भी अपनी पार्टी है और आप मतलब ऐसा कहीं कोई दिक्कत भी नहीं है। मतलब जिनको जो सीट मिलेगा, हम लोग हर एक सीट पे चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ।
मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि कोई भी गठबंधन साथी चुनाव लड़ रहा है तो उस पर भी जनता दल यू मजबूती से उनका साथ देने का काम करेंगे। जहाँ पे हमारा सिंबल होगा वहाँ पे हम लोग चुनाव, हम लोगों का सिंबल पे वोट पड़ेगा। जहाँ पे भाजपा का सिंबल होगा वहाँ पे भाजपा के सिंबल पे वोट होगा। जहाँ पे चिराग जी का सिंबल होगा या और अन्य जो भी गठबंधन साथी है, तो सब लोगों को हम लोग चालीसों सीट पे मजबूती से चुनाव लड़ेंगे।
लेकिन पशुपति पारस का क्या होगा सर? उनको कहा जा रहा है कि एक भी सीट नहीं मिलेगा।
ये तो चलिए देख रहा है महागठबंधन में, ये जो एनडीए गठबंधन है, एनडीए गठबंधन में सभी लोग, मान लीजिए कि सभी बड़े नेता अच्छे तरीके से देख रहे हैं इसको कि मान लीजिए कि चुनाव जो हो रहा है तो चुनाव हो रहा है तो अब किसको कौन सा सीट दिया जाएगा, ये बड़े नेताओं का काम है, इसमें हम लोग कहाँ हैं।
जी। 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 lalu yadav कहे हैं कि मोदी का परिवार नहीं है और तू तड़ाक भी बोले हैं, इसको आप कैसे देख रहे हैं सर?
देखिए, अब उन सब बातों से बहुत ये नहीं है, मोदी जी का परिवार ऐसा थोड़ी होता है।
हम्म।
राजनीति में तू तड़ाक की बा, बात को अगर कोई करता है तो ये ठीक नहीं है।
हाँ।
और जो मोदी जी का व्यक्तित्व है, वो व्यक्तित्व इतना मजबूत है, वो तो खुद अभी इस बार चुनाव में पता चल जाएगा ना आप लोगों को।
हाँ। जी।
आप लोग तो देख ही रहे हैं और आप लोग तो महसूस कर रहे होंगे जब से ये गठबंधन हुआ है तो कितना मजबूती से ये गठबंधन चल रहा है, कितना मजबूती से लोगों का कितना समर्थन है, ये सब आप लोगों को भी महसूस हो रहा होगा।
जी। जी।
और हम लोग एक ही बात बता रहे हैं कि हम लोग सारे सीटों को जीतने का काम, चालीस में चालीस।
चालीस की चालीस। अच्छा, भाजपा कहती है जो चार सौ पार।
भाजपा चार सौ पार कह रही है तो गलत क्या कर रही है? इस बार तो देश में जब होगा तो चार सौ सीट तो हम लोग जीतेंगे ही, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं।
जी सर, शुक्रिया सर बातचीत के लिए। तो हमारे साथ इस वक्त बात कर रहे थे jayant raj, भवन निर्माण मंत्री बने bihar सरकार के, और इन्होंने साफ कर दिया कि 40 की 40 एनडीए के खेमे में आएगी और हम लोग पूरा बहुमत के साथ चुनाव जीत रहे हैं। हम बात किए lalu yadav का वो बयान जब गांधी मैदान में नरेंद्र मोदी पर टिप्पणी किए थे कि उनका कोई परिवार नहीं है। बहरहाल आपकी क्या राय है हमारी बातचीत में, वो नीचे कमेंट बॉक्स दें। फेसबुक को देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं हम चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।